नमस्कार, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी और मैं हूं आपके साथ रोहित कुमार। यूपी बंटवारे की साजिश ने एक बार फिर तूल पकड़ना शुरू कर दिया है। नगीना से सांसद Chandrashekhar RAWAN, जो खुद को दलितों का नेता बताते हैं, यूपी बंटवारे की साजिश रच रहे हैं और इस साजिश में गुपचुप तरीके से इनका साथ दे रही है बसपा प्रमुख MAYAWAti. शायद इस बात पर कुछ लोगों को यकीन ना हो, लेकिन जब इस खबर को अंत तक देखेंगे तो आपके भी होश उड़ जाएंगे। ना केवल यूपी के चार हिस्से होंगे बल्कि प्रदेश में एक छोटा पाकिस्तान भी बनेगा। भले ही Chandrashekhar ने इस बंटवारे की मांग यूपी की विकास गति को तेज करने के नाम पर की हो, लेकिन ध्यान रहे इसकी इनसाइड स्टोरी कुछ और ही है। तो चलिए इसी खबर पर आज चर्चा करते हैं कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी में। यूपी में पाकिस्तान बनाने की तैयारी, चार हिस्सों में बटेगा उत्तर प्रदेश, मिलकर तैयार किया खतरनाक प्लान, दलितों को भी मिलेगा एक अलग राज्य। यूपी बंटवारे की साजिश बड़े लंबे समय से होती रही है, पहले MAYAWATI और अब Chandrashekhar RAWAN. हैरानी की बात यह है कि जो तर्क बंटवारे को लेकर दिया जाता है वो कहीं से भी बंटवारे की असली वजह नहीं है, इसीलिए आपको पूरी क्रोनोलॉजी समझनी होगी। इससे पहले ये जान लेते हैं कि संसद में Chandrashekhar RAWAN ने क्या कुछ कहा। फाइनेंस बिल पर लोकसभा में बोलते हुए Azad Samaj Party के सांसद Chandrashekhar Azad ने कहा कि उत्तर प्रदेश को बजट में कुछ नहीं मिला। यूपी से 80 सांसद आते हैं और सूबे में 25 करोड़ से ज्यादा लोग रहते हैं, लेकिन उनके जीवन को आसान बनाने के लिए सरकार ने कुछ नहीं किया है। नगीना से सांसद आजाद ने आगे कहा कि उत्तर प्रदेश में विकास की गति बहुत ही धीमी है, बीजेपी की सरकार काम नहीं कर पा रही, इसलिए हम केंद्र की सरकार से मांग करते हैं कि यूपी को चार भागों में विभाजित किया जाए। उन्होंने कहा कि यह जनता की डिमांड है और मैं उनकी बात रख रहा हूं। Chandrashekhar ने इस प्रस्ताव के समर्थन में बाबा साहेब अंबेडकर के एक बयान का भी हवाला दिया, जिसमें अंबेडकर ने कहा कि राज्य जितना छोटा होगा उसका विकास उतना ही ज्यादा होगा। जानकारी के लिए बता दें कि Chandrashekhar ने पहले Bahujan Samaj Party के मुखिया MAYAWAti भी इस मुद्दे पर काफी मुखर रही हैं। 2011 में MAYAWAti की सरकार ने यूपी विधानसभा में इसको लेकर बाकायदा प्रस्ताव भी पास कराया था, लेकिन केंद्र की बेरुखी की वजह से यह अमल में नहीं आ पाया था।
MAYAWATI ने लाया था UP विभाजन का प्रस्ताव। 2011 में तत्कालीन मुख्यमंत्री MAYAWATI ने Uttar Pradesh को चार भागों में बांटने का प्रस्ताव लाया था। इस प्रस्ताव के मुताबिक संपूर्ण UP को हरित प्रदेश यानी कि पश्चिमी भाग, AWADH प्रदेश, BUNDELKHAND और PURVANCHAL में बांटा जाना था। प्रस्तावित चार राज्यों को अलग जिले के हिसाब से देखा जाए तो हरित प्रदेश में मेरठ, आगरा, नोएडा, गाजियाबाद, बिजनौर, मुजफ्फरनगर, अमरोहा और बुलंदशहर जैसे 22 जिले को शामिल करने की मांग है। इसी तरह AWADH में अयोध्या, अंबेडकर नगर, लखनऊ, रायबरेली और अमेठी समेत 14 जिलों को रखने की demand है। PURVANCHAL में प्रयागराज, वाराणसी, मिर्जापुर, गोरखपुर, जौनपुर जैसे 32 जिले और BUNDELKHAND में झांसी, चित्रकूट और बांदा जैसे 9 जिलों को शामिल करने का प्रस्ताव है। इतना ही नहीं, BUNDELKHAND में मध्य प्रदेश के कुछ जिलों को भी शामिल करने की मांग की जा रही है। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि अब फिर से MAYAWATI के इस प्लान को Chandrashekhar क्यों तूल देने में जुटे हैं। पश्चिमी UP में लंबे वक्त से हरित प्रदेश की मांग रही है। शुरू में चौधरी चरण सिंह इस मांग के जरिए पश्चिम UP की राजनीति करते रहे। फिर MAYAWATI ने हरित प्रदेश के सहारे अपना जनाधार पश्चिमी UP में बढ़ाया। अब इन इलाकों में Chandrashekhar की नजर है। Chandrashekhar नगीना से अकेले लड़कर चुनाव जीते हैं। पश्चिमी UP के सभी 22 जिलों में दलितों की आबादी करीब 20% है, जो जीत हार में बड़ी भूमिका निभाते हैं, खासकर सुरक्षित सीटों पर। पहले ये वोट एक तरफा MAYAWATI को मिलता रहा, लेकिन अब इन वोटों में बिखराव हो गया है। कहा जा रहा है कि Chandrashekhar लंबे वक्त से इन इलाकों में MAYAWATI का विकल्प बनने की कोशिश कर रहे हैं, हालांकि अब तक उन्हें सफलता नहीं मिली है। ऐसे में कहा जा रहा है कि अब Chandrashekhar उन मुद्दों को उठा रहे हैं जिस पर कभी MAYAWATI हमलावर रही हैं। क्या है विभाजन का असली मकसद? UP को चार हिस्सों में बांटने की बात की जा रही है। पहला पश्चिमी भाग यानी कि जाटलैंड, दूसरा AWADH प्रदेश, तीसरा BUNDELKHAND और चौथा PURVANCHal. लेकिन इन चारों में सबसे अहम हिस्सा है पश्चिमी भाग यानी कि मेरठ, आगरा, नोएडा, गाजियाबाद, बिजनौर, मुजफ्फरनगर, अमरोहा, बुलंदशहर, मुरादाबाद और रामपुर वाला क्षेत्र। ऐसा इसलिए क्योंकि इन इलाकों में मुसलमानों की अच्छी खासी तादाद है और किसी भी सीट का गणित बदला जा सकता है और इसके भीतर ही छिपी है छोटा पाकिस्तान बनाने की साजिश। इतिहास गवाह है, जब जब मुस्लिम आबादी बढ़ी है तब तब उन इलाकों में मुसलमानों का दबदबा बढ़ा है। पाकिस्तान और बांग्लादेश निर्माण तो ऐसे उदाहरण है जिससे बहुत कुछ सीखा जा सकता है। पहले MAYAWATI और अब Chandrashekhar इसी फिराक में लगे हैं और दलितों मुसलमानों को मिलाकर एक नया देश बनाना चाहते हैं और इसीलिए UP बंटवारे का ढोंग कर रहे हैं। UP में मुस्लिम कितने अहम? देश में मुसलमानों की आबादी पांच एक फीसदी है, जो UP में करीब बीस फीसदी मुसलमान हैं, यानी कि तीन दशमलव आठ चार करोड़। देश के किसी राज्य में सबसे ज्यादा मुस्लिम आबादी अनुपात के हिसाब से असम, बंगाल और केरल के बाद UP चौथे नंबर पर है। असम में चौंतीस फीसदी, जम्मू कश्मीर में अड़सठ फीसदी, केरल में छब्बीस दशमलव छह फीसदी और बंगाल में सत्ताईस फीसदी। इसके अलावा UP में बीस फीसदी मुसलमानों की आबादी है। UP के मुस्लिम बहुल इलाके PURVANCHAL के कुछ हिस्सों में मुसलमान हैं, तो पश्चिमी UP में मुसलमानों की बड़ी तादाद है। पश्चिमी UP में छब्बीस दशमलव दो एक फीसदी आबादी मुसलमानों की है। सूबे के सात जिलों में मुसलमानों की आबादी चालीस फीसदी से भी ज्यादा है। इन्हीं सात जिलों में से छह जगहों पर मुस्लिम सांसद दो हज़ार उन्नीस में चुने गए। दो हज़ार बाईस के चुनाव में बीजेपी को इन्हीं जिलों में सपा से सियासी मात भी खानी पड़ी थी। क्या है मुस्लिमों की भविष्य की सियासत? UP में मुस्लिम मतदाताओं को साधने के लिए सभी दल अपने अपने स्तर से कोशिश कर रहे हैं। आजादी के बाद से नब्बे के दशक तक उत्तर प्रदेश का मुस्लिम मतदाता कांग्रेस का परंपरागत वोटर माना जाता है, लेकिन राम मंदिर आंदोलन के चलते मुस्लिम समुदाय कांग्रेस से दूर हुआ, तो सबसे पहली पसंद मुलायम सिंह यादव के चलते सपा बनी और उसके बाद समाज ने बसपा को अहमियत दी। इन्हीं दोनों पार्टियों के बीच मुस्लिम वोट बढ़ता रहा, लेकिन दो हज़ार बाईस के चुनाव में एक मुश्त होकर सपा के साथ गए। मुसलमानों का सपा का साथ एकजुट होने का फायदा अखिलेश यादव को मिला। सपा सैंतालीस सीटों से बढ़कर एक सौ ग्यारह सीटों तक पहुंच गई। सीएसडीएस की रिपोर्ट के मुताबिक तिरासी फीसदी मुस्लिम सपा के साथ थे। बसपा और कांग्रेस के मुस्लिम उम्मीदवारों को भी मुसलमानों ने वोट नहीं किया था। असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम को भी मुसलमानों ने नकार दिया था। इतना ही नहीं, तादाद में मुस्लिम समुदाय ने किसी एक पार्टी को उन्नीस सौ चौरासी चुनाव के बाद वोट दिया था, लेकिन अब Chandrashekhar भी इसी कतार में खड़े हो चुके हैं और UP बंटवारे के नाम पर मुसलमानों और दलितों की राजनीति कर रहे हैं। UP में मुस्लिम जनसंख्या की बात करें तो साल दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस थी, जिसमें पंद्रह करोड़ तिरानवे लाख बारह हजार छह सौ चौवन करोड़ हिंदू और तीन करोड़ चौरासी लाख तिरासी हजार नौ सौ सड़सठ मुस्लिम थे। साल दो हज़ार एक की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में अस्सी दशमलव छह एक फीसदी हिंदू थे और अठारह दशमलव पांच शून्य फीसदी मुसलमान थे। लेकिन दो हज़ार ग्यारह में हिंदुओं की आबादी घटकर उन्यासी दशमलव सात तीन फीसदी और मुस्लिमों की आबादी उन्नीस दशमलव दो छह फीसदी हो गई। जनगणना विभाग का कहना है कि उत्तर प्रदेश के सत्तर में से सत्तावन जिलों में हिंदुओं की आबादी मुस्लिमों के मुकाबले धीमी गति से बढ़ रही है। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना कहती है कि मुजफ्फरनगर में जहां हिंदू तीन दशमलव दो शून्य फीसदी घट गए, तो वहीं मुस्लिम आबादी में तीन दशमलव दो दो फीसदी का इजाफा हो गया है।
पूरे उत्तर प्रदेश में करीब बीस फीसदी मुसलमान हैं, जिनकी अधिकतर आबादी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के बीस जिलों में मुसलमानों की आबादी पच्चीस फीसदी से भी अधिक है। वहीं जातीय समीकरणों की धुरी पर घूमती उत्तर प्रदेश की राजनीति में दलित आबादी की सदैव अहम भूमिका रही है। देश में सबसे बड़े राज्य में 21.1% अनुसूचित जाति यानी कि एससी यानी कि दलितों की आबादी है। आजादी के बाद कांग्रेस के साथ खड़ा रहा दलित तकरीबन ढाई दशक तक बसपा के साथ रहा, लेकिन अब उसमें भाजपा गहरी सेंध लगाती दिख रही है। बसपा से खिसकते दलित वोट बैंक को सपा के साथ ही कांग्रेस भी हथियाने की कोशिश में है। आजादी के बाद चार दशक तक केंद्र की सत्ता में रहने वाले कांग्रेस पार्टी की झोली में जाने वाले जिस दलित वोट बैंक को कांशीराम MAYAWATI अपना बनाकर एक नहीं चार चार बार उत्तर प्रदेश की सत्ता हासिल करने में कामयाब रही, अब उस पर Chandrashekhar की नजर है और MAYAWATI के वोटरों को अपनी ओर खींचने का प्रयास है। और इसीलिए मुसलमानों और दलितों की राजनीति को केंद्र में रखते हुए UP विभाजन की बात की जा रही है, जो कि एक सोची समझी साजिश का हिस्सा है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।